अब विघ्नहर्ता गणेश लोगों को करेंगे कोरोना वायरस से बचने के लिए जागरूक। जी हाँ, कोविड-19 की जंग को जीतने के लिए पूरा देश अपने घरों में कैद है। ऐसे में सरकार और आम लोग एक दूसरे को जागरूक करने का प्रयास भी कर रहे हैं। इसी के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी के चित्रकार विजय ने अपनी चित्रकारी के माध्यम से कोरोना वायरस के खिलाफ लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया है। दरअसल लॉकडाउन पार्ट 3 चल रहा है, जिसके बाद लोगों द्वारा लॉकडाउन की अवहेलना करते लगातार देखा जा रहा है। उनको जागरूक करने के लिए वाराणसी के ये चित्रकार भगवान गणेश के चित्र के माध्यम से लोगों को जागरूक करने का प्रयास कर रहे हैं। चित्रकार विजय द्वारा बनाई गई भगवान गणेश की चित्रकारी में कोरोना वायरस को त्रिशूल से अंत करते दिखाया गया है, तो दूसरी तस्वीर में भगवान मास्क लगाकर घर में रहने का संदेश दे रहे हैं।
मैं विजय मूर्तिकार।
विजय जी, किस तरीके से पेंटिंग के माध्यम से लोगों को संदेश दे रहे हैं जागरूकता का?
देखिए, हम महाप्रभु गणेश जी के माध्यम से पूरे समस्त भारतवर्ष को एक ऐसा संदेश देते हैं कि काशी में महाप्रभु कितना ज़्यादा लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग और किस तरह से घर में रहने का संदेश दे रहे हैं। हम पेंटिंग से माध्यम से लोगों को बताना चाहते हैं कि ये पेंटिंग जो हमने बनाई है, ये समस्त लोगों को कैसे महाप्रभु आशीर्वाद देते हुए लोगों को एक अच्छा संदेश दे रहे हैं कि अपने काशी को ही नहीं, पूरे भारतवर्ष को, भारतवर्ष से आगे बढ़ के हम पूरे विश्व की कामना करते हैं कि कोरोना को कैसे हराएंगे और कैसे इस पे हम विजय पाएंगे।
इसके साथ ही कोरोना वायरस की उत्पत्ति कहाँ से हुई है और इस वायरस से बचाव कैसे किया जाए यह भी दिखाया गया है। आपको बता दें, भगवान गणेश की चित्र बनाकर लोगों को जागरूक करने का उद्देश्य है कि जो लोग भगवान में आस्था रखते हैं, कम से कम वे भगवान द्वारा दिए गए संदेश को मानकर लॉकडाउन का पालन करें और अपने घरों में रहकर कोरोना वायरस की जंग जीते और देश में अपना योगदान दें। REPORTERS PAGE की खास रिपोर्ट।